करनाल के अंजनथली गोलीकांड में सी आई ए टू के हाथ बड़ी कामयाबी लगी है। पुलिस ने इस मामले में गांव अंजनथली से गुप्त सूचना के आधार पर विनोद और गौरव निवासी अंजनथली को गिरफ्तार किया। इस दौरान पुलिस ने जब आरोपियों से पूछताछ की तो उन्होंने बताया कि कपिल पर जो जानलेवा हमला हुआ है उसमें पहले रैकी की गई थी। उन्होंने बताया कि बबली मर्डर कांड में कपिल का नाम आया था, जो उसका बदला लेने के लिए बबली के लड़के सागर के कहने पर कपिल की रैकी कर बदमाशों को जानकारी दी थी। पुलिस ने आज आरोपी को गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया है, जहां अदालत ने उन्हें तीन दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। पुलिस ने बताया कि रिमांड के दौरान आरोपियों से उपरोक्त मामले के कुछ और पहलुओं पर गहनता से पूछताछ कर जानकारी हासिल की जाएगी। इसी दौरान बबली के भाई नरेश अंजनथली को जिला जेल से प्रोडक्शन वारंट पर लाया गया है, जिससे इस मामले में पूछताछ की जाएगी। वह फरार आरोपियों के बारे में जानकारी हासिल करके उनको गिरफ्तार किया जाएगा। देखिए एक रिपोर्ट।
आया है सर?
जो अंजनथली गांव में, जैसे कि आप काफ़ी टाइम से जानते हैं कि दो गुटों के बीच आपसी रंजिश चल रही है, तो इसी रंजिश के फलीभूत काफ़ी वारदातें हो चुकी हैं। तो इसी उसमें पीछे वारदात हुई थी और पांच लोगों को गोलियां लगी थी। जो पहले सुरेश एलियास बबली का मर्डर हुआ था, उसमें जो सपोर्टर था यानी रेकी करने वाला था कपिल, उसको पुलिस ने अरेस्ट किया था और थोड़े समय पहले ही बेल पर बाहर आया था, तो उस पर हमला किया गया था और इस हमले के दौरान चार व्यक्ति और भी जख्मी हुए थे। तो पुलिस के द्वारा कपिल के पिता के बयान पर अननोन व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया था। उसमें पुलिस को सफलता मिली है। जो हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम, जो हमारे सी आई ए टू के इंस्पेक्टर हैं, इंस्पेक्टर दीपक कुमार, उनके नेतृत्व में काम कर रही थी और उनके द्वारा सफलतापूर्वक जो व्यक्ति गांव के ही थे, जिन्होंने रेकी करने में और कपिल को आइडेंटिफाई कराने में, उसका घर दिखाने में हमलावरों की मदद की थी, उनको हमने कैच कर लिया है।
उनके क्या नाम है सर?
उनमें एक का नाम विनोद कुमार है और एक का नाम गौरव है।
तो किसने मतलब इस हत्याकांड को अंजाम देने के लिए इनको कहा था?
इसमें अभी तो प्रथम दृष्टया जो इन्होंने हमें बताया है, उसमें सुरेश एलियास बबली जो मृतक हैं, जिनकी मृत्यु के साथ ये वारदात शुरू हुई थी, उनके बेटे का नाम आया है।
तो को अमेरिका में रहते हैं?
हाँ, वो अमेरिका में रहते
तो इनसे क्या दोस्ती थी सर उनकी?
हैं। इनमें से एक आदमी तो उनके जो शराब का काम था उनके साथ काम करता था, उसका नाम विनोद है।
क्या नाम है जी उनका? ये भी हिस्ट्री शीटर है सर?
नहीं, अभी मैं इनका क्राइम डिटेल हमें हमने नहीं निकलवाई ज़्यादा।
बेटे का क्या नाम है सर?
बेटे का नाम सागर।
रहने वाले कहाँ के सर ये?
ये दोनों अंजनथली गांव के ही हैं।
तो उसमें क्या सर गिरफ्तार करने में जो बबली के लड़के हैं उनको कैसे मदद, इंटरपोल की मदद ली जाएगी या क्या कुछ किया जाएगा उसमें?
अभी उसमें बेसिकली जो प्रोसेस होती है कि हम उसको अभी उसका इंटरपोल से नोटिस जारी होगा, क्योंकि वो लंबा प्रोसीजर है, किसी व्यक्ति को अमेरिका से यहाँ लेके आने में छः महीने से साल लग जाता है।
क्योंकि पहले भी ऐसे कई मामले सामने आए थे पिछले दिनों, जहाँ अमेरिका में बैठ के सुपारी दी थी और उसमें मरवाया गया था, लेकिन आज तक।
हाँ, जो जो आप केस बता रहे हैं वो अंजनथली के अंदर हमारे एक बी जे पी के पदाधिकारी थे, और शायद साथ में वो ज्वेलर्स भी थे, उन पर वारदात हुई थी और उन पर भी जो हमला करवाने वाले थे वो यू एस थे, संधीर गांव के जो थे।
संधीर गांव के सरपंच।
तो उसमें भी कार्रवाई चल रही है, क्योंकि लंबा प्रोसेस है, वो आई बी के थ्रू और इंटरपोल काफ़ी सारी एजेंसीज इन्वॉल्व हो जाती हैं, तो उसके बाद ही कार्रवाई कर पाते हैं।
तो कपिल के परिजनों ने बताया कि क्यों मरवाना चाहते थे उनको, ऐसा कुछ?
नहीं, कपिल के परिजनों ने अभी तो जो हमारी तरफ से एफ I R register है वो कपिल के पिता के बयान पे दर्ज है, वो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। जैसे जैसे उसमें पॉइंट्स खुलते जाएंगे हम उसको आगे क्लियर करते रहेंगे।
तो कितने समय पहले जमानत पर आया था सर कपिल ये?
लगभग डेढ़ से दो महीने पहले वारदात से।
क्या सर उसकी अ, घायल काफ़ी बुरे तरीके से था उस टाइम, तो अभी क्या हालत है?
हाँ, अभी वो ठीक है, अभी अंडर ऑब्जर्वेशन है, क्योंकि उस टाइम जो फायर हुए थे काफ़ी ज़्यादा फायर हुए थे। अभी मुझे एग्जैक्ट फायर याद नहीं है, पाँच थे या छः थे, उसको काफ़ी फायर लगे थे और उसके अलावा चार अन्य व्यक्तियों को भी गोलियाँ लगी थी।
तो सर मारने एक ही को आए थे लेकिन चार अन्य को गोली मारी गई थी।
इस पर मैं अभी comment नहीं कर सकता कि वो एक ही को मारने आए थे या ज़्यादा को मारने आए थे। हाँ, लेकिन ये है कि वारदात में चार अन्य व्यक्तियों को और गोलियाँ लगी थी।
तो अब क्या कार्रवाई की जाएगी सर इसमें?
अभी इनको गिरफ्तार करके अभी हम इनका रिमांड लेंगे और इनसे और गहनता से पूछताछ की जाएगी।
कितनी बड़ी अ, सफलता मानते हैं सर पुलिस की?
काफ़ी बड़ी सफलता है, क्योंकि हमारे जितने केसेस हैं, हम हमारी टीमें काफ़ी अच्छी तरह काम कर रही हैं, हम सभी केसेस ट्रेस कर रहे हैं। हम असली सफलता तब मानेंगे जब हम एक्चुअल जो अपराधी हैं उनको राउंड अप कर पाएंगे जिन्होंने फायरिंग की है।
सर ए, इसी मामले में काफ़ी ज़्यादा एफ I R भी दर्ज है, काफ़ी लोगों की अ, अभी तक मौत भी हो चुकी है, हत्या हो चुकी है। क्या आगे मॉनिटरिंग इस तरह की कुछ करने के बारे में पुलिस ने विचार?
नहीं, ये हमारा एक रेगुलर प्रोसेस है और लगातार चलता रहता है। पुलिस जितने भी हमारे क्रिमिनल केसेस होते हैं जो हीटेड होते हैं या जिनमें राइवलरी काफ़ी लंबे टाइम से चल रही है, तो बाकायदा मॉनिटरिंग करती है, ऐसी बात नहीं है।
तो सर जंजाड़ी गांव मामले में भी पहले नरेश अंजनथली अरेस्ट हो चुके हैं, तो उस उनका इनका भी इस मामले में भी रोल हो सकता है?
वो अभी हम आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को क्लियर कर रहे हैं, जब मेन हमलावर पकड़े जाएंगे तो उनसे भी गहनता से पूछताछ की जाएगी।
तो वो कहाँ पे है इस समय? वो करनाल जेल में ही है,
कुरुक्षेत्र जेल।
वो आप कौन से मामले की बात कर रहे हैं?
जो पहले वाले मामले में, जंजाड़ी वाले मामले में जो है।
जंजाड़ी वाले मामले में कौन सी जेल में है
वो वो प्रोडक्शन वारंट पे लिया सर नरेश अंजनथली जी।
आज? अब उसको हम प्रोडक्शन वारंट पे लेके आए हैं और उससे भी अभी पूछताछ की जा रही है।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।